परिस्थितियां इंसान को मजबूर बना देती हैं न चाहतुए भी हरकाम करा लेती हैं जो तोड़ देते हैं परिस्थितियों के बंधन को सफलता उसे अपना महमार बना लेती हैं इनी शब्दों के साथ हम आपका प्रभात एक्जाम में स्वागत करते हैं अगर ब्यक्ति का होसला बलंदो तो संसाधनों की कमी और प्रिस्थितियां कभी बाधक नहीं बन सकती इस कतन को सच कर दिखाये सुपर थर्टी के संस्थापक आनद मानने दोस्तो हर वो बच्चा जो इंजीनियर बनना चाहता है उसका एक सपना होता है IIT में एडमिशन का पर IIT एंट्रेंस एक्जाम इतना कटेन होता है कि आज कल उसके लिए अलग से कोचिंग इस्टिटूट भी खुल गए हैं इन कोचिंग इस्टिटूट की फीस इतनी जादा होती है कि साधानर परवार के बच्चों के लिए देपाना लगबग नामुम्किन जैसा होता है ऐसे गरीब बच्चों के सपनों का पूरा करने का बीड़ा उठाया है एक मसीया ने जिसको हम सुपर थर्टी आनंद कुमार के नाम से जानते है वैसे तो आनंद कुमार किसी परचे के मौताज नहीं है लेकिन पटना के एक निम्न परिवार में जन्मे आनंद कुमार को किसी परचे की भी ज़रूरत नहीं है कि उनकी सुपर थर्टी नाम की संस्था गरीब बच्चों को आ ई-इती दो में हुई थी और अब तक लगबग 500 में से 430 विध्यारती आयाइटी के प्रवेश परिच्छा में सफल हो चुके हैं चाहे द्यारी मजदूर का बेटा हो या फिर आर्टो ड्राइवर की बेटी बिजली मिस्त्री का बेटा हो या फिर फेरी लगाने वाले की बेटी निर् की उनके साथ रहने का खाने का खर्चा वे खुदी वहन करते हैं आनत कुमार सुपर 30 के लिए कोई सरकारी एवं गैर सरकारी वित्तिय मदद भी नहीं लेते हैं अब तक देश के बड़े-बड़े द्यवपतियों ने उनकी आर्थिक मदद करने की बात कही लेकिन पदेश-विदेश के बड़े स्थानों में व्यक्यान भी दिये हैं उन पर अनि एक ब्रत्चित्र और फिल्में भी बनाई गई हैं बावजुद इसके उनके लिए एहनकार आनंद को छूब भी नहीं पाया है जीवन के आरंब में ही चुनोतियों से जूझने वाले आनंद के मकान में रहते हुए पापड बेचने से लेकर सुपर थर्टी कोचिंग खोलने तक का सफर उन्होंने कैसे तह किया वैसे तो आनंद कुमार किसी परशे के मोताज नहीं हैं लेकिन कुछ बड़े बड़े चैनल और मैगजीन ने उनके वारे में क्या वक्तव दिया है इसक अनंद कुमार के प्रयास से भारत के सबसे निचले तवके के लोगों के सपनों को हकीकत में बदला जा रहा है एनेच के टीवी चैनल जापान उनके वारे में बोलता है कि भारत का आर्थे विकास हो रहा है इसके पीछे आनंद कुमार जैसे लोगों का बहुत बड़ा पहल है नोविल पुर्षकार विजेता केला सत्यारदी के उनके वारे में विचार हैं कि सिच्छा ही गरीवी और सोसर से बाहर निकलने की एक मात्र सीड़ी है आनंद कुमार के सुपर थर्टी के चात्र आज के युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेड़ना है अमता प्रटी से प्रवावित होकर मैं जापान से पठना यह देखने आई हूं कि आनंद कुमार इतनी विशंप परिस्तिति में भारती विद्यारतियों को शिखर तक कैसे पहुंचाते हैं धन्यवाद मित्रो आज की कहानी में बस इतना ही कि फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो करपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो करपया हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब अवस्य साथ में बेल आइकन को दवाना ना बोलें धन्यवाद दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद